आप में से कई लोगों ने 2023 में फिल्म रिलीज हुई बारबी जरूर देखी होगी। इस फिल्म में बारबी लैंड दिखाया गया है, जिस दुनिया में तरह तरह की बारबीज हैं, मोटी, पतली, काली, गोरी, छोटी, बड़ी, सब तरह की, कोई भेदभाव नहीं, क्योंकि सभी बारबीज अलग-अलग रूप में हैं। फिल्म बारबी का मकसद यही बताना था कि हर कोई खूबसूरत है, कोई हमें पसंद करे इसके लिए खुद को नहीं बदलना चाहिए। इस फिल्म के जरिए दर्शकों को अच्छा खासा मैसेज तो मिल गया, लेकिन ऐसी फिल्मों में काम कर रही एक्ट्रेस खुद अपनी सुंदरता को निखारने के लिए एक से बढ़कर एक महंगे ट्रीटमेंट्स करवा रखती हैं, ताकि उनकी स्किन जवान रहे, खूबसूरत रहे और ग्लोइंग रहे, जिन्हें देख आजकल की यंग गर्ल्स इंस्पायर होकर एक्स्ट्रा ब्यूटी ट्रीटमेंट को बढ़ावा दे रही हैं और उसकी ओर बढ़ रही है। मार्केट में एक से एक सर्जरी और ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है, जो कि आपके लिप्स, नोज, आईज, चेहरे के हर चीज को बोल्ड, ब्राइट एंड ब्यूटीफुल बना सकती है। जवान दिखने के लिए लोग फेस फिलर से लेकर बोटॉक्स जैसे ट्रीटमेंट्स करवा रहे हैं। इसके अलावा भी कई ट्रीटमेंट्स मार्केट में अवेलेबल है। लेकिन अब जिस प्रोडक्ट की मांग बढ़ रही है उसके बारे में शायद ही आपने पहले सुना हो या कभी सोचा भी हो। नमस्कार, आप देख रहे हैं द न्यूज़ 15 और आपके साथ मैं सुम्बिका। सुंदरता के लिए महिलाएं आजकल खतरनाक से खतरनाक ट्रीटमेंट कराने से पीछे नहीं हटती। लोगों के मन में सुंदरता के लिए एक छवि बैठ गई है, जिसमें महिला का गोरा, पतला और चमकती त्वचा बड़ा होने का खूबसूरती कहलाता है। यही चीजें उनकी खूबसूरती का सबूत होती है। फिर इसे पाने के लिए कुछ महिलाएं किसी भी हद तक जा सकती है। बीते साल ब्राजील से सामने आए मामले को ही देख लीजिए। यहाँ Luana Andrade नाम की इन्फ्लुएंसर की लिपोसक्शन सर्जरी के दौरान cardiac arrest आने से मौत हो गई थी। मशहूर मॉडल किम कार्दशियन की हमशक्ल क्रिस्टीना एश्टन का 34 साल में प्लास्टिक सर्जरी के गलत होने के बाद cardiac arrest से उनकी भी मौत हो गई थी। अर्जेंटीना की फेमस एक्ट्रेस सिल्विना लूना की भी गलत प्लास्टिक सर्जरी के कारण मौत हो गई थी। 2022 में kannada actress चेतना राज की प्लास्टिक सर्जरी के दौरान हुई एक गलती की वजह से उनकी मौत हो गई थी। बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी ऐसी कई एक्ट्रेस शामिल हैं जिन्हें प्लास्टिक सर्जरी करवाना काफी महंगा पड़ गया और उनका पूरा चेहरा ही बर्बाद हो गया। अनुष्का शर्मा, आशिया टाकिया, राखी सावंत, व कोयना मित्रा, कैटरीना कैफ, श्रीदेवी जैसी कई बड़ी एक्ट्रेस इसका शिकार बन चुकी है। जवान दिखने के लिए लोग बोटॉक्स जैसे ट्रीटमेंट को करवा रहे हैं वहीं, लेकिन अब एक ऐसी चीज मार्केट में आई है जिसका एंटी एजिंग ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल हो रहा है। ये सैल्मन मछली का स्पर्म है। आपको बता दें कि अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन के अनुसार हफ्ते में एक बार सैल्मन मछली खाने से हार्ट अटैक और दिल से जुड़े रोगों से मदद मिलती है। सैल्मन मछली का इस्तेमाल वजन घटाने में भी काम आ सकता है। सूजन को कम करने के लिए सैल्मन मछली का यूज किया जा सकता है। दिमाग की एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए भी सैल्मन मछली के फायदे देखे जा सकते हैं। कैंसर से बचने के लिए भी सैल्मन मछली का सेवन किया जा सकता है। विटामिन बी और विटामिन डी के रूप में भी सैल्मन मछली के फायदे देखे जा सकते हैं। कभी-कभी किसी वजह से मूड ठीक नहीं रहता, जिसे सुधारने के लिए भी सैल्मन का सेवन किया जा सकता है।
बालों को हेल्दी बनाए रखने के लिए भी सैल्मन मछली का इस्तेमाल किया जाता है। वहीं अब महिलाएं इससे फेशियल करवा रही हैं। ये बीते कुछ महीने से काफी चर्चा में है। डेली स्टार की रिपोर्ट के अनुसार हॉलीवुड एक्ट्रेस जेनिफर एनिस्टन जैसे मशहूर चेहरे इसे अपनी पसंद बताते हैं। इसके जरिए होने वाले स्किन ट्रीटमेंट में सैल्मन मछली के स्पर्म से मिलने वाले पदार्थ को एक छोटी सी सुई के सहारे से लगाया जाता है। ये प्रोडक्ट सैल्मन मछली के स्पर्म का ही एक हिस्सा है, जिसे साफ करने के बाद इस्तेमाल किया जा सकता है। इंजेक्शन को कोलेजन, नए खून और पोषक तत्वों को स्टिमुलेट, पानी उत्तेजित करने के लिए आंखों के आसपास की स्किन पर लगाया जाता है। इसके कारण त्वचा की टाइटनेस और चिकनेस, मुहासे, लालपन और सूजन जैसी स्थिति में सुधार होता है। साथ ही मीडिया रिपोर्ट में स्किन एक्सपर्ट्स के हवाले से बताया गया है कि बोटॉक्स से ये ज्यादा फायदेमंद है। इसे नेचुरल बताया गया है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि बोटॉक्स और फिलर अभी भी पॉपुलर है और, और चेहरे के स्ट्रक्चर, झुर्रियों में कमी और उसे पतला करने के लिए इफेक्टिव है। सैल्मन स्पर्म फेशियल के एक सेशन का खर्चा 275 पाउंड्स यानी कि करीबन अट्ठाईस हजार रुपए है। इसमें बेहतर नतीजों के लिए दो से तीन बार ट्रीटमेंट लेना पड़ता है। कई हॉलीवुड एक्ट्रेस जैसे ग्वेनेथ पाल्ट्रो और स्टेला मैकार्टनी ने स्पर्म फेशियल या सीमन फेशियल करवाया है और कहा है कि इससे उनकी त्वचा चमकदार और टाइट रहती है, साथ ही झुर्रियों और फाइन लाइंस कम होती हैं। इस फेशियल में ताजे स्पर्म से चेहरे पर 30 मिनट तक मसाज किया जाता है ताकि यह त्वचा से समा जाए और चेहरे पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाए। इसे फिर 20 मिनट तक फेस मास्क के रूप में भी लगाया जाता है। इसे साफ करने के बाद एक खास सीरम लगाया जाता है। बताया जाता है कि स्पर्म में स्पर्मिन नामक एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो त्वचा को तरोताजा रखता है। स्पर्म में मौजूद प्रोटीन कंपोनेंट भी त्वचा को लाभ पहुंचाता है। हालांकि डॉक्टरों की सलाह के बाद ही सीमन फेशियल एक्सपर्ट से करवाना चाहिए। तो आज की हमारी इस जानकारी में बस इतना ही। अब इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इसी के साथ देखते रहिए द न्यूज़ 15। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।